हेलो फैमिली, कैसे हो? स्वागत है Poke Trainer के एक नए वीडियो में। तो गाइज आज का वीडियो और एक नया इवेंट के बारे में होने वाला है जो हमें मिलने वाला है अक्टूबर मंथ में। तो गाइज फर्स्ट ऑफ ऑल वो इवेंट का नाम है Harvest Festival. तो गाइज ये इवेंट का जो डेट है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। प्लस गाइज अभी ना गाइज मैं सोच रहा हूँ अभी वीडियोस में जो भी इवेंट मैं बताऊंगा उसमें मैं ढूंढने की कोशिश करूंगा कि वो इवेंट में सबसे एक्साइटिंग चीज कौन सा है या एक्साइटिंग pokemon कौन सा है या एक्साइटिंग रिवॉर्ड कौन सा है। तो सेम लाइक ये इवेंट में भी मैं आपको बताने वाला हूं ये टोटल इवेंट में सबसे एक्साइटिंग कौन सा रिवॉर्ड या pokemon होने वाला है, ठीक है। प्लस गाइज आपको यहां पर क्या क्या मिलेगा इवेंट टोटल डिटेल्स बताने वाला हूं, ठीक है। तो ये इवेंट में अगर आप मुझसे सजेशन लोगे तो ये इवेंट में आपको जरूर पार्टिसिपेट करना है, ठीक है। ये इवेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये देखो हैलोवीन मंथ का इवेंट है और जितना भी हैलोवीन मंथ में इवेंट आएगा थोड़ा सा खास होगा, ठीक है, जैसे गो फेस्ट में होता था। तो चलो गाइस फिलहाल के लिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना मेरे भाई, क्योंकि गाइस यहां पर आपको Pokemon go related updates, tips and tricks, Pokemon guide and कुछ दिन बाद मैं जीबीएल बैटल के ऊपर भी वीडियो डालने वाला हूं जो टिप्स एंड ट्रिक्स होने वाला है अगर आप एक प्रोफेशनल अच्छा प्लेयर बनना चाहते हो, ठीक है। एंड गाइस वीडियो में लाइक कर देना, ये वीडियो का लाइक हम लोग रखते हैं 300 लाइक्स जो आपको कंप्लीट करना है, तो सारे बंदे लाइक करके कंप्लीट कर देना। तो गाइस देखो first of all harvest festival. तो गाइस अगर आप Harvest Festival को ध्यान से मतलब ऑब्जर्व करोगे तो हार्वेस्ट से हमें क्या पता चलता है, यहां से हमें कुछ वेजिटेबल्स लाइक फील होता है। तो गाइस सिंपली है वेजिटेबल्स मतलब यहां पर आपको ग्रास टाइप पोकेमॉन्स मिलेगा जो हमें इवेंट के नाम से ही पता चल चुका है। तो गाइस अभी जानना है कि ये जो इवेंट है ये कब स्टार्ट होने वाला है। तो गाइस ये इवेंट स्टार्ट होगा pokemon go में अक्टूबर ट्वेल्व अक्टूबर ट्वेल्व से ये इवेंट pokemon go में स्टार्ट होने वाला है एंड अक्टूबर 17 तक ये इवेंट pokemon go में चलेगा। मतलब अगर आप कैलकुलेट करोगे लगभग फाइव डेज ये इवेंट pokemon go में होने वाला है, जो एक अच्छा नंबर है, ठीक है। फाइव डेज अगर आप अच्छे से प्ले करोगे वहां से आप शाइनीज भी गेट कर सकते हो। तो गाइज अभी फर्स्ट ऑफ ऑल मैं जो आने वाला हूं सबसे एक्साइटिंग जो चीज है ये इवेंट में वो पहले सुन लो, उसके बाद मैं बोनस बताता हूं, क्योंकि देखो बोनस जो हमें मिलेगा वो बहुत अलग बोनस मिलेगा। मतलब अगर आप कोई भी इवेंट से कंपेयर करोगे थोड़ा बहुत यहां पर आपको अलग मिलेगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल पहले एक्साइटेड जो चीज मिलेगा वो सुन लो। तो गाइस एक्साइटेड जो चीज है वो है pokemon डेब्यूट। मतलब यहां पर टोटल थ्री pokemon डेब्यूट होने वाला है, मतलब फर्स्ट टाइम pokemon go में आ रहा है। तो गाइस ये तीनों pokemon को कैच करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, स्मोलिफ, डोलिफ एंड आर्बोलिवा। तो गाइज ये थ्री pokemon आपको ये इवेंट के दौरान यहां पर डेब्यूट मिलने वाला है। तो गाइज इसके बाद आते हैं नेक्स्ट, देखो पोकेस्टॉप शोकेस। तो गाइज इसके बारे में बहुत लोगों को नहीं पता, बहुत लोगों को लगता है पोकेस्टॉप शोकेस से क्या होगा। तो गाइज पोकेस्टॉप शोकेस 2023 में ही इंट्रोड्यूस हुआ है। सिंपली आप जब कोई भी पोकेस्टॉप के सामने जाओगे, जब ये पोकेस्टॉप शोकेस का कोई भी इवेंट चलेगा तो वहां पर आप देख पाओगे एक आइस बटन जैसा एक आपको ऑप्शन मिलेगा। तो सिंपली आपको उसमें क्लिक करना है एंड ये ज्यादातर क्या होता है, लाइक देखो, जब भी कोई कम्युनिटी डे होता है तो शोकेस में आप देख पाओगे जो pokemon का कम्युनिटी डे हो रहा है वो pokemon हमें शोकेस में मिल रहा है। तो गाइस उसमें क्या होता था, बहुत क्राउड होता था, क्योंकि गाइस शोकेस जेन्युइनली एक pokemon का होता था इससे पहले, ये इवेंट से पहले, ठीक है। तो गाइस ये शोकेस का फायदा क्या है, शोकेस में जब आप कोई भी pokemon, आपका कोई भी pokemon को रखोगे, जो pokemon का शोकेस चल रहा है, तो गाइस वो खत्म होने के बाद आपको बहुत सारा रिवॉर्ड मिलता है, लाइक पोकेबॉल्स मिलता है, कभी-कभी स्टारडस्ट बहुत अच्छा सा आपको मिल जाएगा, वहां से कलेक्ट कर सकते हो शोकेस से, ठीक है, एज अ रिवॉर्ड में, एंड ढेर सारा रिवॉर्ड मिलता है। लेकिन गाइस ये इवेंट में ये थोड़ा सा चेंज हुआ है। क्या हुआ है देखो मैं आपको बताता हूं। पहले क्या होता था, ओनली एक pokemon का शोकेस होता था कोई भी इवेंट में, ठीक है। लेकिन इस इवेंट में आपको टोटल थ्री pokemon का शोकेस मिलने वाला है, Smoliv Pokemon, Pumpkaboo Pokemon and Gourgeist Pokemon. ये तीनों pokemon का शोकेस होगा, आप किसी भी pokemon को रख सकते हो। एंड जो मुझे लगता है शोकेस का जो डेंसिटी है वो भी इंक्रीज होगा, आप अच्छे से रख पाओगे पोकेस्टॉप में, ठीक है। तो गाइज नेक्स्ट आते हैं वाइल्ड एनकाउंटर। तो गाइज अब जितने भी pokemon देख रहे हो इवेंट के दौरान आपको वाइल्ड में भर भर के मिलेगा एंड यहां से आप लोग शाइनीज भी गेट कर सकते हो। लेकिन गाइज मैं आपको बता देता हूं लगभग five hundred twelve slash one shiny rate रहने वाला है। एंड इसमें अगर कोई भी एक pokemon ऐसा हुआ, जैसे हमें कुछ दिन पहले आउट टू प्ले इवेंट में ऑनिक्स एंड फीबैस मिला था क्योंकि उसका shiny रेट कम था, तो ये इवेंट में अगर कोई भी pokemon का shiny रेट कम हुआ तो वो मैं आपको वीडियो डाल दूंगा एंड वो pokemon का आप जरूर shiny कैच कर लेना, ठीक है। अभी गाइस नेक्स्ट आते हैं देखो फील्ड रिसर्च। तो सिंपली देखो फील्ड रिसर्च हर एक इवेंट में आता है एंड नॉर्मली आप लोगों को पता है कंप्लीट करने के बाद आपको रिवॉर्ड्स भी मिलता है एंड पोकेमॉन्स भी मिलता है जो आप देख रहे हो। उसके बाद गाइस टाइम रिसर्च भी आने वाला है, इवेंट थीम टाइम रिसर्च आता है, ये भी आप लोग को पता है फाइव डेज में आपको कंप्लीट करना है, जो बहुत ईजी होता है एंड कंप्लीट करने के बाद रिवॉर्ड भी मिलता है। अभी देखो गाइस एक चीज बहुत ज्यादा मिशन, मतलब एक मिशन ऐसा है बहुत पॉपुलर हो चुका है, वो कलेक्शन चैलेंज जो पहले नहीं था, 2022 के मिडिल में ये इंट्रोड्यूस हुआ था एंड बहुत अच्छे से चल रहा है कलेक्शन चैलेंज, ठीक है। एट द एंड और एक चीज मैं बताने वाला हूं, यहां पर हमें इवेंट बोनस भी मिलने वाला है। वो क्या है देखो, अगर आपके पास मौसी ल्यूर मॉड्यूल है, आप लोगों को पता है मौसी ल्यूर मॉड्यूल जो ग्रास pokemon को अट्रैक्ट करता है, अगर ये ल्यूर मॉड्यूल है तो गाइज एक चीज मैं आपको बता देता हूं, ये अगर आप यूज करोगे तो टोटल फाइव डेज जो हो रहा है, फाइव डेज में एक एक ल्यूर मॉड्यूल टू आवर्स के लिए एक्टिव रहेगा, ठीक है, जिसका टाइम इंक्रीज किया गया है टू आवर्स, ठीक है। और गाइज ये जो पंपकाबो pokemon है, अगर आप देख रहे हो वाइल्ड में आपको नहीं मिल रहा है, अगर आपको shiny कैच करना है तो आप पोकेस्टॉप में मौसी ल्यूर मॉड्यूल को यूज कर सकते हो, इससे पंपकाबो pokemon बहुत ज्यादा करके अट्रैक्ट होगा, ठीक है। और अगर आपके पास मौसी ल्यूर मॉड्यूल नहीं है तो आपको टाइम रिसर्च कंप्लीट करना है, वहां पर भी आपको मौसी ल्यूर मॉड्यूल मिल जाएगा। तो गाइस ये था total information about harvest festival, क्या आपको करना है, क्या क्या रिवॉर्ड्स मिलेगा। तो गाइस मैंने टोटल आपको इन्फॉर्मेशन दे दिया। अभी सिर्फ एक चीज बाकी है, अगर मुझे shiny रेट के बारे में कुछ भी पता चल गया कि कौन सा pokemon का shiny रेट बहुत कम रहने वाला है जिससे आप उसको कैच कर पाओ बहुत ही आसानी से, तो वो मैं अलग सा वीडियो करके डाल दूंगा। तो चलो गाइज अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो में लाइक कर देना, चैनल में ना तो सब्सक्राइब कर देना अपडेट्स जानने के लिए Pokemon go related. And bye, tata.